हेलो बच्चों, वेलकम टू doubtnut. स्वागत है आप सबका doubtnut की सोशल साइंस की क्लासेस में। मैं हूं अनुष्या, आपकी सोशल साइंस टीचर। एंड कैसे हैं मेरे सारे स्टूडेंट्स? I hope आप सब ठीक हो एंड I also hope कि हमारे सारे बच्चे अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं अपने बोर्ड एग्जाम के लिए। सो, ये लेक्चर किसके लिए चल रहा है? हमारे क्लास टेंथ के बच्चों के लिए। और आपको पता ही है फिलहाल हम लोग पॉलिटिकल साइंस के एक चैप्टर को आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। सो political parties हमारा चैप्टर चल रहा है। लेक्चर वन में हमने बेसिक इंट्रोडक्शन को कवर कर लिया था। आज हम लोग लेक्चर टू कर रहे हैं, इसी चैप्टर को और आगे कंटिन्यू करने वाले हैं। तो सारे बच्चे जल्दी जल्दी क्लास को ज्वाइन कर लो, स्टार्ट करते हैं ये लेक्चर। सो, पिछले लेक्चर में हम लोगों ने क्या डिस्कस करा था? क्योंकि बेसिक इंट्रोडक्शन लेक्चर था, हमने सबसे पहले तो ये समझा कि political parties होते क्या हैं, है ना। political parties का मतलब क्या होता है, सबसे पहले तो हमने ये समझा। नेक्स्ट हमने और क्या कवर करा, हमने ये समझा कि political parties के क्या-क्या फंक्शंस होते हैं। आज के क्लास में यहीं से हम लोग और आगे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। सो आज के क्लास में हम लोग इसी चैप्टर को और आगे कंटिन्यू करने वाले हैं, पर उससे पहले थोड़े बेसिक इंट्रोडक्शंस कर लेते हैं। सो uh, जो लोग मुझे नहीं जानते, मैं हूं अनुष्या मैम और सोशल साइंस के सारे सब्जेक्ट हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी आप लोग मेरे साथ कवर करने वाले हो। ओके, चलो, सो अब हमारे इंट्रोडक्शंस हो गए। सो अब हम आगे बढ़ते हैं। आज के क्लास में हमारे टॉपिक्स जो हम कवर करने वाले हैं वो है Necessity Of Political Party, ठीक है, मतलब हमें पॉलिटिकल पार्टी की जरूरत क्यों है, ठीक है, ये एक नेसेसिटी क्यों है हमारे लिए, ये हम कवर करेंगे। साथ ही साथ one party system, two party system, multi party system, ये सब क्या होता है ये भी हम आज के क्लास में कवर करेंगे। और एक और चीज, ये टॉपिक हमारा इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि आप बच्चों को पता है हमने सैंपल पेपर सॉल्व करा था सीबीएसई का एंड इस टॉपिक में से डायरेक्ट क्वेश्चन आ रखा है, ठीक है। तो ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, आज के क्लास में हम इस टॉपिक को इन डिटेल कवर करने वाले हैं। चलो तो हम लोग स्टार्ट करते हैं लेक्चर। एंड स्टार्ट करने से पहले एक बेसिक क्वेश्चन जो कि आप बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा इस चैप्टर में, वो ये है, why modern democracies cannot exist without political parties। ऐसा क्यों है कि जो मॉडर्न डेमोक्रेसीज हैं, ठीक है, मॉडर्न डेमोक्रेसीज मतलब ऐसे एरिया जहां पे डेमोक्रेसी के सिस्टम को अच्छे से फॉलो किया जा रहा है, ऐसा क्यों है कि मॉडर्न डेमोक्रेसीज में अक्सर लोग पॉलिटिकल पार्टी बनाते हैं, ठीक है, क्यों political parties इतने इंपॉर्टेंट हैं, ये इस चीज को हम लोग आज के क्लास में समझने वाले हैं।
ठीक है। तो आप political parties की इंपॉर्टेंस समझने के लिए एक ऐसे सिचुएशन को इमेजिन करो जहां पे political parties हैं ही नहीं, ठीक है। किसी भी चीज की इंपॉर्टेंस हमें कब समझ आती है? जब वो चीज हट जाए, चली जाए, है ना। तो आप किसी एक ऐसे सिचुएशन को इमेजिन करो जहां पे किसी कंट्री में political parties है ही नहीं। अपने इंडिया को ही जरा आप इमेजिन करके देख लो कि इंडिया मान लो एक ऐसी कंट्री है जहां पे कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है। हर एक इंसान, हर एक कैंडिडेट अकेला खड़ा होता है इलेक्शन में, ठीक है। मान लो मुझे इलेक्शन में खड़ा होना है तो मैं पार्टी को ज्वाइन नहीं करूंगी, मैं अकेली जाके इलेक्शन में पार्ट लूंगी। तो मान लो इंडिया में ऐसा चल रहा है कि कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, हर एक कैंडिडेट, ठीक है, इंडिपेंडेंटली पार्ट ले रहे हैं इलेक्शन में। तो ऐसे में क्या होगा, देखो मान लो अगर मैं पार्ट ले रही हूँ इलेक्शन में तो मुझे पता है कि मेरे साथ कोई बहुत बड़ी टीम नहीं है, जो भी होगा मुझे अकेले ही संभालना पड़ेगा। तो ऐसे में मैं पब्लिक को बहुत बड़े बड़े प्रोमिसेस नहीं दे पाऊंगी, है ना। अगर मेरे साथ मान लो पांच छह लोग और भी होते तब भी मुझे थोड़ा एक सपोर्ट रहता कि हाँ हम लोग एक टीम है, हम अगर कोई प्रॉमिस करते हैं कल को इंडिया में तो हम पांच छह लोग मिलके उस प्रॉमिस को संभाल लेंगे। पर अगर मैं अकेली जाऊं इलेक्शन में पार्ट लेने के लिए, मुझे लगेगा कि सारा काम तो अकेला करना पड़ेगा, तो इसीलिए बड़े बड़े प्रोमिसेस करने की जरूरत नहीं है, है ना। तो अगर इंडिया में ऐसा हो कि political parties नहीं है, एक ही इंसान अकेला इलेक्शन में जाके पार्ट ले रहा है, तो वो बड़े बड़े प्रोमिसेस, बहुत बड़े पॉलिसी चेंजेस, ठीक है, वेलफेयर स्कीम्स, ये सब स्टार्ट करने से पहले सोचेंगे कि ये तो हम सब कुछ हमें अकेला ही करना पड़ेगा, ठीक है। The government may be formed but its utility will be uncertain. ऐसे में क्या होगा, गवर्नमेंट तो बन जाएगी, अगर किसी एक इंसान को हमने जिता दिया इलेक्शन में तो गवर्नमेंट तो बन जाएगी, पर वो गवर्नमेंट किस काम की है ये हमको भी नहीं पता होगा कि एक ही इंसान है, एक इंसान बेचारा क्या कर लेगा कंट्री के लिए। ओके, ऐसे में क्या होगा, ये जो एक इंसान है ये पूरे कंट्री के लिए अकाउंटेबल नहीं रह पाएगा। जैसे नॉर्मली क्या होता है, अगर हमारे कंट्री में कुछ भी गलत हो जाए, हम लोग क्या करते हैं, गवर्नमेंट के पीछे पड़ जाते हैं कि गवर्नमेंट की गलती है, गवर्नमेंट को सोल्यूशन देना चाहिए, ठीक है, जो कि सही भी है। हम लोग अपने डेमोक्रेसी में अलाउड होता है कि हम अपने गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज कर सकते हैं, पर मान लो एक ही इंसान है तो वो एक इंसान सिर्फ अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी को जवाब देगा, जहां से, जिस जगह से उनको इलेक्शन हुआ है, उनका इलेक्शन हुआ है, वो सिर्फ उसी एरिया को जवाब देगा, पूरे कंट्री को वो जवाब नहीं दे पाएंगे, ठीक है। No one will be responsible for how the country will be run, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं उठाएगा कि इंडिया में क्या चल रहा है, है ना। ऐसे में क्या होगा, जो पर्सन है वो ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेंगे, पूरे इंडिया को नहीं संभाल पाएंगे, वो सिर्फ अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी का सोचकर आगे चलते रहेंगे, ठीक है।
आप इसी चीज को पंचायत के एग्जाम्पल के साथ भी समझ सकते हो, ठीक है। तो नो पार्टी बेस्ड इलेक्शन जो है काफी जगह पंचायत में भी होते हैं, ठीक है। पर वी ऑल नो पंचायत का जो सिस्टम है वो विलेज के लिए ठीक है, है ना, एक विलेज बैकग्राउंड के लिए पंचायत का सिस्टम ठीक है। पर अगर हम पूरे कंट्री के लेवल में बात करें तो एक इंडिविजुअल इंसान अगर अकेला इलेक्शन में चला जाता है तो वो हमारे लिए ज्यादा बेनिफिशियल नहीं होगा, ठीक है। इसी वजह से हम देखते हैं, क्योंकि political parties इतनी इंपॉर्टेंट है, इसी वजह से हम देखते हैं कि पूरे वर्ल्ड में ऑलमोस्ट हर एक कंट्री में political parties हैं, चाहे वो जिस भी टाइप की कंट्री हो, चाहे वो बहुत बड़ी कंट्रीज हो या फिर बहुत छोटी सी कोई कंट्री हो, कोई बहुत ओल्ड कंट्री हो या कोई बहुत न्यू कंट्री हो, बहुत रिच, ठीक है, वेल डेवलप्ड कंट्री हो या इंडिया की तरह कोई डेवलपिंग कंट्री हो, ठीक है, जैसी भी कंट्री हो, हम लोग अक्सर देखते हैं कोई ना कोई पॉलिटिकल पार्टी जरूर होती है वहां पे, है ना। चलो, तो यहाँ तक सारे बच्चों को क्लियर है? अगर क्लियर है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे बताते रहा करो कि, कि आपको क्लास में क्या समझ आ रहा है, क्या समझ नहीं आ रहा, ठीक है। साथ ही साथ जो भी बच्चे हैं अभी क्लास में, क्लास को एक बार लाइक कर दो और अपने सारे दोस्तों को बता दो कि इस चैनल पे टर्म टू की तैयारी चल रही है। ओके, चलो नेक्स्ट, अगर हम इंडिया के कंटेक्स्ट में इसको समझें तो इंडिया बहुत ही बड़ी कंट्री है जिसमें डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है, है ना। इंडिया में हमें पता है अलग-अलग टाइप के लोग हैं, अलग-अलग कल्चर के लोग हैं। तो हम लोग क्या चाहेंगे, हम अपने डेमोक्रेसी में चाहेंगे कि अलग-अलग टाइप के लोग हमको रिप्रेजेंट करें, है ना। अगर एक ही इंसान है तो वो इंडिया में हर एक कल्चर को, हर एक ट्रेडिशन को रिप्रेजेंट नहीं कर पाएंगे। पर अगर कोई बहुत बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है तो पॉलिटिकल पार्टी के अलग-अलग लोग, अलग-अलग टाइप के लोग, अलग-अलग कल्चर के लोग इंडिया जैसे डाइवर्स कंट्री को, लार्ज कंट्री को अच्छे से रिप्रेजेंट कर पाएंगे, ठीक है। तो अगर कोई ऐसी गवर्नमेंट है जहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारी पार्टीज हैं, उसमें क्या होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं तो अलग-अलग व्यूज भी आएंगे बाहर, है ना। अगर एक ही इंसान चला रहा है कंट्री को तो ऐसे में क्या होगा, सिर्फ एक ही पर्सन के व्यूज हमें सुनने को मिलेंगे। अगर बहुत सारे लोग, कोई बहुत बड़ी पार्टी इन्वॉल्व है उस कंट्री को चलाने में, तो ऐसे में क्या होगा, अलग-अलग लोगों के अलग-अलग व्यूज, अलग-अलग सोच, अलग-अलग आइडियाज गवर्नमेंट में हमें देखने को मिलेंगे, जो कि बहुत ज्यादा क्रूशियल है, ठीक है। इसी वजह से हम लोग क्या करते हैं, हम लोग political parties बनाते हैं और हम लोग कोशिश करते हैं कि हर एक कंट्री में political parties हों, ठीक है। डेमोक्रेटिक कंट्री में हम लोग हमेशा कोशिश करते हैं कि political parties को रखा जाए, ठीक है। हमें एक ऐसे मैकेनिज्म की जरूरत पड़ती है डेमोक्रेसी में जहां पे हम गवर्नमेंट को सपोर्ट कर पाए, ठीक है। गवर्नमेंट को सपोर्ट करने के लिए भी पॉलिटिकल पार्टी होनी चाहिए। जैसे मैंने कहा, एक इंसान बेचारा पूरे कंट्री को नहीं संभाल सकता, तो उस एक इंसान को सपोर्ट करने के लिए भी लोग होने चाहिए।
नेक्स्ट, मान लो हमारी रूलिंग पार्टी कुछ गलत कर रही है तो उनको रोकने के लिए भी लोग होने चाहिए, जैसे कि ऑपोजिशन पार्टी है ना। जैसे हमें अक्सर क्या लगता है कि इलेक्शन में जो जीत रहा है वही विनर है, बाकी सारे लोग बेकार हैं, ऐसा नहीं होता, ठीक है। रूलिंग पार्टी तो ठीक है, वो लोग जीत गए, जो लोग हार गए वो ऑपोजिशन पार्टी का पार्ट बन जाते हैं एंड उनका ध्यान होता है रूलिंग पार्टी के ऊपर नजर रखना कि वो कुछ गलत ना करे। तो अगर एक कंट्री में बहुत सारी political parties होंगी तो वो नजर रखेंगी रूलिंग पार्टी के ऊपर कि वो कुछ गलत ना करे, ठीक है। तो एक काम है सपोर्ट करना, दूसरा काम है रेस्ट्रेन करना, मतलब गवर्नमेंट के पावर्स के ऊपर नजर रखना, उनके पावर्स को कम करना जो कि ऑपोजिशन पार्टी के लोग करते हैं। हमारे लिए पॉलिसीज बनाना, अगर पॉलिसीज गलत हैं तो उसके खिलाफ बात करना, ठीक है। तो ये सारी चीजें political parties हमारे इंडिया में और बाकी डेमोक्रेटिक कंट्रीज में करती हैं, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग ये कह सकते हैं बेटा कि parties are a necessary condition for a democracy, ठीक है। कि अगर एक डेमोक्रेसी आपको बनाना है तो आपको पॉलिटिकल पार्टी वहां पे बनाना ही होगा और कोई ऑप्शन आपके पास नहीं है, तभी आप प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन ला पाओगे अपने कंट्री में। और इस सेंटेंस को मैंने बोल्ड इसीलिए कर रखा है क्योंकि आप एक ऐसा क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो इसमें से कि ये बताओ, मान लो आपको ये एक सेंटेंस दे दिया क्वेश्चन में बोर्ड के एग्जाम में, parties are a necessary condition for a democracy, full stop डाल दिया और यहाँ पे लिखा है जस्टिफाई द स्टेटमेंट, इस स्टेटमेंट को बताओ, ठीक है, समझाओ कि कैसे ये स्टेटमेंट राइट है। तो अभी ऊपर हमने जो भी पॉइंट्स पढ़े वो सारे पॉइंट्स आपको शॉर्ट में लिख देना, ठीक है। तो इस पैराग्राफ में से इस टाइप का क्वेश्चन बन सकता है, तो इस चीज की तैयारी आप लोग कर लेना, ठीक है। चलो, तो political parties के बारे में हमने काफी कुछ इन डिटेल समझ लिया है, ठीक है। तो नेक्स्ट अब हमको क्या समझना है, how many parties should we have, ठीक है। political parties के बारे में तो काफी कुछ हमने समझ लिया। नेक्स्ट हमें पता होना चाहिए कि कितनी पार्टीज हमारे कंट्री में होनी चाहिए, ठीक है। क्या एक ही पॉलिटिकल पार्टी काफी है, क्या एक ही पॉलिटिकल पार्टी सारे काम संभाल सकती है, या क्या कम से कम दो political parties होनी चाहिए, या क्या दो भी आपको कम लग रहा है, क्या पता आपको लग रहा हो कि 10-15 पार्टी तो मिनिमम होनी चाहिए एक कंट्री में। तो कितनी पार्टीज एक कंट्री में होना बढ़िया रहता है, ये हम समझ लेते हैं, ठीक है। तो वैसे तो देखो अगर हम डेमोक्रेसी की बात करें तो democracy is all about freedom, ठीक है। इंडिया में हम कभी किसी को मना नहीं करेंगे कि नहीं आप पार्टी मत बनाओ, ऐसा हम कभी नहीं कहेंगे। तो हमने सबको छूट दे रखी है कि आपको जो करना है करो, आपको पॉलिटिकल पार्टी बनानी है तो पॉलिटिकल पार्टी बनाओ, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है। तो क्योंकि हमने इतनी फ्रीडम दे रखी है तो लोग बनाते भी हैं पॉलिटिकल पार्टी। तो अक्सर डेमोक्रेटिक कंट्रीज में, लार्ज कंट्रीज में बहुत सारी political parties होती हैं। इंडिया में भी हैं, आप, आप लोगों ने भी काफी सारे political parties के नाम सुन रखे होंगे। इंडिया में भी काफी सारे political parties हैं, पर द क्वेश्चन हियर इज कितने political parties होने चाहिए, ठीक है, कितने political parties बढ़िया रहते हैं एक डेमोक्रेसी में, ठीक है। तो अगर हम इंडिया की बात करें बेटा, तो हमारे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंडर 750 से भी ज्यादा political parties रजिस्टर्ड हैं, ठीक है। तो अब तो हम एग्जाम्पल में तो 10-15 के साथ खेल रहे थे। इंडिया के इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में 750 से भी ज्यादा पार्टीज रजिस्टर्ड हैं, ठीक है। पर इनमें से सारी पार्टीज, अब ऐसा तो है नहीं हमने न्यूज में सारे 750 पार्टीज का नाम सुन रखा है ना, इनमें से सारे पार्टीज सीरियसली पार्ट नहीं लेते इलेक्शन में, ठीक है। इनमें से सारे पार्टीज को हम सीरियस कंटेंडर्स नहीं कह सकते, ठीक है। कुछ पार्टीज हैं जो बहुत बड़ी हैं, सबको उनका नाम पता है, ठीक है। कुछ पार्टीज ऐसी हैं जिन लोगों ने पार्टी बना ली पर फिर वो आगे जाके भूल गए या अपना काम सीरियसली नहीं लिया, इसलिए वो सीरियस कंटेंडर्स नहीं है। तो यूजुअली 750 पार्टीज तो हैं, पर usually only a handful of parties are effective, ठीक है। सिर्फ मुट्ठी भर कुछ पार्टीज ऐसी होती हैं जो इफेक्टिव हैं, ठीक है। तो 750 में से बहुत ही कम ऐसी political parties हैं जो कि इफेक्टिव हैं, जिनका नाम सबको पता है, जो कि सीरियसली गवर्नमेंट का पार्ट बनना चाहती हैं, ठीक है। चलो, सो अब ये सब पढ़ने के बाद अगेन हमारा क्वेश्चन क्या है, how many effective parties are good for democracy? एक डेमोक्रेसी में कितने इफेक्टिव political parties होने चाहिए ताकि हम ये कह पाए कि हाँ ये डेमोक्रेसी बढ़िया है, ठीक है। कितने political parties होने चाहिए? तो अलग-अलग कंट्रीज में अलग-अलग नंबर ऑफ political parties हैं बेटा, ठीक है। इसका कोई फिक्स्ड आंसर नहीं है। अगर आप लोग सोच रहे हो कि इसका आंसर अनुष्या मैम कह देंगी कि 2 है या फिर कह देंगी कि 3 है, तो ऐसा कोई फिक्स्ड आंसर नहीं है। आ, पर अलग-अलग पार्टीज में अलग-अलग सिस्टम है, तो उन अलग-अलग कंट्रीज के अलग-अलग सिस्टम को हम समझते हैं, ठीक है। चलो, तो कुछ कंट्रीज में क्या है, वन पार्टी सिस्टम रहता है, ठीक है। तो कुछ कंट्रीज में क्या है, वन पार्टी सिस्टम रहता है। वन पार्टी सिस्टम का क्या मतलब है कि कुछ कंट्रीज ऐसी हैं जहां पे सिर्फ एक पार्टी को अलाउ किया जाता है गवर्नमेंट को रन करना, ठीक है। तो ऐसी कंट्रीज में क्या होता है, जैसे कि चाइना इस चीज का एग्जाम्पल है, ऐसी कंट्रीज में क्या होता है, आप चाहो तो पॉलिटिकल पार्टी बना सकते हो, पर सारे political parties में से सिर्फ एक ही पॉलिटिकल पार्टी है जिसके चांसेस हैं जीतने के और गवर्नमेंट संभालने के, ठीक है। बाकी अगर आपको पॉलिटिकल पार्टी बनाना है बना लो, लीगली आपको कोई मना नहीं करेगा वहां पे, पर एक ही पॉलिटिकल पार्टी है जिसके चांसेस हैं जो गवर्नमेंट को संभालेगी, बाकी political parties ऐसे ही हैं। तो इस टाइप के सिस्टम को क्या कहते हैं, वन पार्टी सिस्टम।
जैसा कि मैंने बताया ये हमें चाइना में देखने को मिलता है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, चाइना में क्या है, सिर्फ कम्युनिस्ट पार्टी को अलाउ किया जाता है कि हाँ आप लोग रूल कर सकते हो गवर्नमेंट को, ठीक है। सिर्फ कम्युनिस्ट पार्टी के लोगों को कहा जाता है कि हाँ कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग संभालो गवर्नमेंट को, ठीक है। तो जैसा कि मैंने कहा लीगली स्पीकिंग किसी को मना नहीं किया जाता कि आप पॉलिटिकल पार्टी नहीं बना सकते, पर अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी बनाता भी है तो उनके जीतने के कोई चांसेस नहीं होते, वो गवर्नमेंट का पार्ट नहीं बनते। तो अगर हम कायदे से देखें फिर तो एक ही पार्टी बची, इसीलिए इसे वन पार्टी सिस्टम कहा जाता है। एग्जाम्पल याद रखना बेटा चाइना, ठीक है। कई बार ऐसे क्वेश्चन आ जाएगा कि वन पार्टी सिस्टम का एग्जाम्पल बताओ, तो याद रखना चाइना, ओके। चलो, तो वन पार्टी जो सिस्टम है बेटा, वन पार्टी सिस्टम के बारे में सुनने के बाद आपको एक चीज पता लग गई होगी कि ये जो है ये एक डेमोक्रेटिक ऑप्शन नहीं है। लाइक I said, इस क्लास में मैंने आप बच्चों को बताया कि democracy is all about freedom, है ना। डेमोक्रेसी में हम लोग लोगों को फ्रीडम देते हैं, छूट देते हैं कि आपको जो सही लग रहा है करो। तो चाइना में एक जगह तो कहा जा रहा है कि आप पॉलिटिकल पार्टी बना सकते हो, पर अगर एक ही पॉलिटिकल पार्टी को बार बार जिताना है तो वो डेमोक्रेसी थोड़ी हुई, है ना। तो वन पार्टी सिस्टम को हम लोग एक डेमोक्रेटिक ऑप्शन नहीं मानते, ठीक है। तो आप लोग ये याद रखो कि अगर किसी कंट्री के सिस्टम को डेमोक्रेटिक कहना है तो कम से कम कम से कम वहां पे दो पार्टीज तो होनी चाहिए, ठीक है। कम से कम दो पार्टीज के बीच में हेल्दी कंपटीशन होना चाहिए, तभी हम कह सकते हैं कि हाँ ये कंट्री डेमोक्रेटिक है, ठीक है। अगर एक ही पार्टी बार बार इलेक्शन को जीत रही है, एक ही पार्टी गवर्नमेंट को रूल कर रही है, तो वो एक डेमोक्रेटिक ऑप्शन नहीं है। कम से कम हमारे पास दो पार्टीज होने चाहिए, तभी हम कहते हैं कि हाँ ये जो कंट्री है ये डेमोक्रेटिक है, ठीक है। और ये दो जो पार्टीज है ना बेटा, दोनों पार्टीज में भी लोगों को डाउट होना चाहिए कि पता नहीं कौन सी पार्टी जीतेगी इस बार, ठीक है। दो पार्टीज में भी हर बार अगर एक ही पॉलिटिकल पार्टी कुछ गलत करके जीती जा रही है तो वो भी डेमोक्रेसी नहीं है, ठीक है। दोनों के बीच में एकदम फेयर कंपटीशन होना चाहिए, फ्री एंड फेयर कंपटीशन, तभी हम कह सकते हैं कि हाँ ये डेमोक्रेटिक इलेक्शन यहाँ पे चल रहा है, ओके। चलो, तो चाइना में तो हमने पढ़ लिया वन पार्टी सिस्टम होता है। अब कुछ कंट्रीज ऐसी होती हैं बेटा जहां पे टू मेन पार्टीज होती हैं, ठीक है। तो कुछ कंट्रीज ऐसी होती हैं जहां पे दो मेन political parties होती हैं। अब ये जो कंट्रीज हैं बेटा, यहाँ पे ऐसा नहीं है कि सिर्फ दो ही political parties हैं, यहाँ पे आप लोग अगेन जितने मर्जी political parties बना सकते हो, पर दो ही ऐसे political parties हैं जो बहुत स्ट्रांग हैं, जो बहुत इफेक्टिव हैं, जिनके जीतने के चांसेस ज्यादा हैं, जिनके गवर्नमेंट बनाने के चांसेस ज्यादा हैं, ठीक है। आप लोग बना तो जितने मर्जी political parties सकते हो, पर दो ही ऐसे political parties हैं जिनके इलेक्शन में जीत के गवर्नमेंट फॉर्म करने के चांसेस ज्यादा हैं। इस टाइप के सिस्टम को हम क्या कहते हैं, टू पार्टी सिस्टम।
है ना, इजी। दो पार्टीज के जीतने के चांसेस हैं, तो इस टाइप के सिस्टम को हम लोग टू पार्टी सिस्टम कहते हैं। और ये होता कहाँ है, अगेन एग्जाम्पल्स हमें अच्छे से याद कर लेने हैं। United States of America, USA और यूके, यूनाइटेड किंगडम, इन दो कंट्रीज में आप लोग टू पार्टी सिस्टम देखोगे। ओके, तो आपके सैंपल पेपर में बेटा क्वेश्चन ऐसे आ रखा था कि वन पार्टी सिस्टम और टू पार्टी सिस्टम के बीच में डिफरेंस बताओ। ठीक है, तो इस टाइप के भी क्वेश्चन आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो अपने Boards में। तो वन पार्टी सिस्टम की एक डेफिनेशन लिख दो, टू पार्टी सिस्टम की भी एक डेफिनेशन लिख दो, वन पार्टी सिस्टम का एक एग्जाम्पल दे दो, टू पार्टी सिस्टम का एक एग्जाम्पल दे दो, इतना काफी है। ठीक है, इतने में आपका डिफरेंसेस वाला क्वेश्चन हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। सीबीएसई ने अपने सैंपल पेपर्स में भी वही सॉल्यूशन लिख के भेजा है। ठीक है, तो इतना कर दोगे तो मोर देन इनफ है। अब आप लोग सोच रहे होगे कि मैम ने दो सिस्टम्स करा दिए हैं और दोनों ही सिस्टम में अब तक तो इंडिया का नाम सुनने को नहीं मिला है ना। लग रहा होगा आप बच्चों को कि एक बार चाइना बोल दिया, यूएसए और यूके भी बोल दिया, पर इंडिया में कौन सा सिस्टम है ये आप लोग सोच रहे होगे। ठीक है, तो इंडिया का जो सिस्टम है बेटा, इंडिया के सिस्टम को हम कहते हैं मल्टी पार्टी सिस्टम। ठीक है, क्या कहते हैं? मल्टी पार्टी सिस्टम कहते हैं। अब ये नाम से पता चल रहा है, मल्टी मतलब दो से भी ज्यादा और पार्टी मतलब पॉलिटिकल पार्टी। तो इंडिया में एक ऐसा सिस्टम है कि दो से भी ज्यादा ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज हैं जिनके जीतने के चांसेस हैं। ठीक है, मल्टी पार्टी सिस्टम में क्या होता है, दो से भी ज्यादा ऐसे पॉलिटिकल पार्टीज हैं जिनके जीत जीतने के बाद गवर्नमेंट को रूल करने के चांसेस हैं। ठीक है, ऐसे में पता है क्या होता है, इंडिया जैसे कंट्रीज में आप देखोगे कि काफी सारी पॉलिटिकल पार्टी अलायंस भी बना लेती हैं। ठीक है, अलायंस समझते हो आप लोग। मान लो मेरी एक पॉलिटिकल पार्टी है, मान लो आप बच्चों की भी कोई पॉलिटिकल पार्टी है, हम लोगों ने सोचा कि हम लोग तो साथ में मिलके काम कर सकते हैं, तो हम लोगों ने साथ में काम करना स्टार्ट कर दिया। तो हम इस चीज को क्या कहेंगे, अलायंस कहेंगे, साथ मिलके काम करना। तो अलायंस जैसी चीजें हम लोग देखते हैं कि बहुत ही कॉमन रहती हैं मल्टी पार्टी सिस्टम में। ठीक है, इसी में ही एक और टर्म याद रखना बेटा, कोएलिशन गवर्नमेंट सुना है ना आप बच्चों ने। ठीक है, कोएलिशन गवर्नमेंट क्या होता है, जब गवर्नमेंट में एक से ज्यादा पार्टी साथ में मिलकर गवर्नमेंट को चलाए उसे हम कोएलिशन पार्टी कहते हैं। ठीक है, कोएलिशन पार्टी मतलब मान लो आ, कि कोई इलेक्शन चल रहा है, वहां पे टाई हो रहा है, ठीक है, कोई क्लियर विक्ट्री नहीं मिल पा रही किसी को, तो ऐसे में अक्सर पॉलिटिकल पार्टी के लोग क्या करते हैं, वो लोग अपने पार्टीज को मर्ज करके साथ में गवर्नमेंट फॉर्म करते हैं, इसे हम कोएलिशन पार्टी कहते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीजें आप लोग अक्सर इंडिया में देखोगे। तो जब भी कुछ पॉलिटिकल पार्टी साथ में मिलके काम करती हैं उस चीज को हम अलायंस कहते हैं।
या फिर हम कहते हैं फ्रंट। ठीक है, तो अगर पॉलिटिकल पार्टी साथ में मिलके काम कर रही हैं तो हम उसे कहते हैं अलायंस या फिर हम कहते हैं फ्रंट। ओके, और ये चीज हमने इंडिया में वैसे बहुत बार देखी है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हम 2004 के पार्लियामेंट्री इलेक्शन की बात करें तो नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, ठीक है, उस टाइम पे द नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस और यूपीए जिनको हम यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस कहते हैं, इस टाइप की अलायंस बनाई गई थी। ठीक है, तो जैसे बीजेपी इसका पार्ट है, ठीक है, कांग्रेस इस अलायंस में है, तो ऐसे अलग-अलग अलायंसेस हमारे इंडिया में हमें देखने को मिलती है। ठीक है, तो आपको मल्टी पार्टी सिस्टम को देख के लग रहा होगा कि ये सिस्टम जो है ये बहुत ज्यादा मेसी है। ठीक है, बहुत ज्यादा मेसी है, बहुत सारे लोग हैं, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता होगा, जो कि कुछ हद तक सच भी है। ठीक है, जब बहुत सारे लोग इन्वॉल्व हो जाते हैं किसी चीज में तो वो सिचुएशन थोड़ी मेसी हो जाती है, इंस्टेबिलिटी आने के चांसेस थोड़े से बढ़ जाते हैं। तो ऐसा मल्टी पार्टी सिस्टम में होता भी है, पर मल्टी पार्टी सिस्टम का एक बहुत बढ़िया एडवांटेज भी है। मल्टी पार्टी सिस्टम का एक और मतलब है कि बहुत सारे लोग हैं तो अलग-अलग व्यूज, अलग-अलग रिप्रेजेंटेशन हमें अपने कंट्री में देखने को मिलेगा, जो कि मैंने लेक्चर के स्टार्टिंग में बताया इंडिया के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारी कंट्री फेमस ही इसी चीज़ के लिए है कि हमारे कंट्री में डाइवर्सिटी बहुत है, है ना। तो अगर हमारे political parties में भी डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी, अलग-अलग, अ, थॉट्स, अलग-अलग व्यूज देखने को मिलेंगे, तो वो बढ़िया रहेगा। ठीक है, तो एक प्रॉब्लम ये है कि इंस्टेबिलिटी ज़्यादा है, but on the other hand instability है, मेसी है, थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, but on the other hand एक फ़ायदा ये है कि अलग-अलग लोगों का इंटरेस्ट जो है वो रिप्रेजेंट कर पाएंगे हम लोग, अगर बहुत सारे लोग political parties फॉर्म करते हैं तो। ओके, चलो, तो हमने काफी सारे टॉपिक्स को आज के क्लास में कवर कर लिया है। political parties आपका चैप्टर था ये, एंड हमने Necessity Of Political Party समझ लिया, पॉलिटिकल पार्टी जरूरी क्यों है हमारे लिए ये समझ लिया, और हमने one party, two party, multi party system ये भी हमने आज के क्लास में क्लियरली कवर कर लिया है। ओके, सो आई होप ये दो टॉपिक्स आप बच्चों के अच्छे से क्लियर हो गए हैं। अगर कोई भी डाउट है, कोई भी दिक्कत है तो रीच आउट, कमेंट सेक्शन में डालो, फ्यूचर क्लासेस में क्लियर कर दिया जाएगा। ओके, अगेन ये हमारा क्वेश्चन सैम्पल पेपर में भी आया था, तो इसे आप बच्चों को एक्स्ट्रा अच्छे से रिवाइज कर लेना है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही करेंगे, बाकी कल मैं लाइव आऊंगी इसी टाइम छह बजे आप बच्चों को कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराने के लिए। एंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मतलब ऑफ कोर्स आप उनमें से किसी भी टाइप के क्वेश्चन को अपने बोर्ड एग्जाम में एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो टाइम से आ जाना सारे बच्चे, भूलना नहीं, छह बजे इसी चैनल पे हम लोग मिलेंगे। ओके, चलो, so that's it for today, मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye, take care and thank you.